अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK study material में। I hope आप सभी ठीक होंगे, जितने भी 11th class के स्टूडेंट्स हैं, मगर थोड़ा सा टेंशन होगा इंग्लिश का, क्योंकि परसों आपका इंग्लिश का पेपर है। तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी कुछ भी नहीं पढ़ा है या जिन्होंने प्रिपेयर किया भी है, तो सभी ये वीडियो अच्छे से देखें, क्योंकि आपके 50 मार्क्स ईजिली यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। जिन स्टूडेंट्स को अभी तक कुछ पता ही नहीं है, वो भी अगर इस वीडियो को अच्छे से समझेंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे और जो भी यहाँ पर आपका राइटिंग स्किल्स वगैरह है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, उसको देखकर 50 मार्क्स ईजिली ला सकते हैं आउट ऑफ 80। तो यहाँ पर मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर जो इंग्लिश का पेपर है वो होगा 80 मार्क्स का। 80 मार्क्स में से आपके जो पास मार्क्स हैं वो होंगे 26 और यहाँ पर मैं आपको सिखाऊंगा वो होंगे 50 मार्क्स। तो 26 पास मार्क्स हैं, 50 सिखाऊंगा, 50 सिखाऊंगा प्लस कुछ मार्क्स आपको दिखाऊंगा, वो आपने खुद प्रिपेयर करना है, वहां से आपको 60 प्लस मार्क्स बन जाएंगे। तो 11th class है, ज़्यादा मार्क्स ना भी मिले आपके, अगर 50 भी मिले आउट ऑफ यहाँ पर 80, वो भी इनफ है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको पहला क्वेश्चन होगा जो 10 मार्क्स का होगा, वहां पर आपको क्या पूछा जाएगा, एक पैसेज दी जाएगी, फिर उसमें से आपने नोट्स बनाने हैं, समरी लिखनी है और उसका टाइटल ढूंढना है। तो जैसा कि यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, hundred of thousands of our qualified youngsters take off from different international airports every year for higher studies. तो ऐसा सब पूरा आपने पढ़ना है। तो ऐसा आपको पूरा यहाँ पर एक पैसेज दिया जाएगा, तो जो आपने अच्छे से पढ़ना है, फिर उसकी यहाँ पर नोट मेकिंग करनी है, फिर उसका टाइटल ढूंढना है, फिर समरी। तो इस पूरे का कैसे क्या कुछ करना है वो देख लो। देखो जो आपको नोट मेकिंग है, नोट मेकिंग आपका जो अभी मैंने बोला 10 मार्क्स का आएगा, तो उसमें क्या करना है, जो मैंने अभी पूरा यहाँ पर पढ़ा उसमें क्या है, उसका जो मेन टाइटल बनता है वो बनता है क्वालिफाइड यंगस्टर। तो क्वालिफाइड यंगस्टर उसका क्या बनता है, मेन टाइटल। फिर उससे हम बनाएंगे नोट्स। तो फिर पहले हमने इस तरीके से पूरा लिखना है टाइटल क्वालिफाइड यंगस्टर, फिर हमने लिखना है नोट्स। तो नोट्स को हमने जैसे लिखा, फिर हमने लिखना है पहला पॉइंट, मतलब पहला पॉइंट इस तरीके से लिखा फॉर हायर क्वालिफिकेशन। तो उसी में से आपने पॉइंट ढूंढने फॉर हायर क्वालिफिकेशन। तो फॉर हायर क्वालिफिकेशन इसमें हमने क्या देखा, तो पहला पॉइंट लिखा टेक ऑफ फॉर स्टडी। तो एब्रीवेशंस का यूज करना है। एब्रीवेशन का मतलब होता है आपने यहाँ पर, जैसा मैंने यहाँ पर फॉर की जगह एफ आर लिखा है, स्टडी की जगह एस टी डी वाई लिखा है, फ्रॉम की जगह एफ आर एम लिखा है, अब्रॉड की जगह A B R O I D की जगह यहाँ पर सिर्फ ए बी आर डी लिखा है। तो ऐसे ऐसे एब्रीवेशन यूज करना है पहले आपने। जैसा पहला पॉइंट क्या, फॉर हायर क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर क्या करते हैं, for higher qualification take off for study from abroad. Second point लिखा get higher study from USA UK Germany. तो ये पॉइंट मैंने वहीं पैसेज से निकाले, हो गया पहला पॉइंट। सेकंड नोट आपका क्या हुआ, इंडियन यंगस्टर। अब इंडियन यंगस्टर के बारे में क्या बात करेंगे हम, तो इंडियन यंगस्टर का पहला पॉइंट इंडियन यंगस्टर, यहाँ पर यंगस्टर को मैंने ऐसे ही सिंपल लिखा सेटल अब्रॉड, वो कहाँ सेटल होते हैं, अब्रॉड होते हैं। सेकंड पॉइंट क्या लिखा, settle abroad for higher quality of life, तो हायर क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए। थर्ड पॉइंट यहाँ पर मैंने लिखा इंडियन एजुकेशन। अब इंडियन एजुकेशन के बारे में जो बात हुई है वो क्या हुई है, इंडियन फेमस इंस्टीट्यूट के बारे में हुई है, I T Is, I Ms, I I Ts, तो ये क्या करती हैं, प्रोवाइडिंग वर्ल्ड क्लास एजुकेशन, तो ये चीज़ें आ गई। तो इसके मैंने तीन नोट लिखे, वो आपके लिए इनफ है, आप जितना लिखो वहाँ पर। फिर जो ऊपर मैंने एब्रीवेशन यूज़ किए थे, पहले उसका एक बॉक्स बनाना है आपने, पूरा बॉक्स जैसे बनाया उसमें ये चीज़ें लिखनी है, जैसे एफ आर की जगह F O R for, S T D U D Y, यहाँ पर स्टडी की जगह आ जाएगा F R M from, A B R D abroad, youngster की जगह ये youngster, K O U L T Y की जगह क्वालिटी। जितने आप छोटे छोटे एब्रीवेशन यूज़ करोगे फिर उनको यहाँ पर ओपन करना है। जैसे यहाँ पर भी ओपन किया आपको यहाँ पर हुआ, फिर आपने इस पूरे की समरी लिखनी है। आपने यहाँ पर समरी लिखी, ऊपर टाइटल लिखा क्वालिफाइड यंगस्टर, फिर नीचे पॉइंट लिखे। पॉइंट कहाँ से लिखने, वही जो आपकी पैसेज है वहाँ से ही मेन मेन पॉइंट लिखने। जो पॉइंट ऊपर नोट आपने यूज़ किए वो वाले ही आपने यहाँ पे लिखने हैं। जैसा कि मैंने नोट मेकिंग की, यहाँ पर हमने क्या लिखा, आवर क्वालिफाइड यंगस्टर जो टाइटल था, टेक ऑफ फ्रॉम डिफरेंट, यहाँ पर यहाँ पर ये लिखा हुआ है जो भी चीज़ है फॉर हायर स्टडी। तो इसमें फिर कहाँ जाते हैं, यू यूएस जाते हैं, यूए के जाते हैं, फ्रांस जाते हैं, ऐसे ऐसे कंट्री में जाते हैं। तो फिर ऐसे ही क्या मतलब यहाँ पर and most of this Indian prefer to settle abroad, किसके लिए करते हैं, यहाँ पर हायर क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए। तो ऐसे ऐसे यहाँ पर इंडियन इंपॉर्टेंट जो यहाँ इंस्टीट्यूट है, आई आई टीज़ है, जैसा कि I am S है, जैसा कि ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, तो हमने इनके बारे में भी लिखा। तो ऐसे ऐसे ये चीज़ें हमने लिखी, यहीं से पूरा नोट बनाया। तो ये ये चीज़ें, जैसा ये वाले पॉइंट लिखा, फिर ये वाला पॉइंट लिखा समरी में, तो आपके टेन मार्क्स मिल जाएंगे सिर्फ नोट मेकिंग में ऐसे ही। फिर आपका सेकंड क्वेश्चन बन जाएगा, read passage carefully answer the question below. तो यहाँ पर आपने पूरा इसको पढ़ना है, आपने जैसे इस पूरा कंप्लीट किया फिर आपने नीचे इसके आंसर देने हैं। जैसा कि आपका फर्स्ट, ये भी टेन मार्क्स का है, ऊपर पढ़ा नीचे आंसर दिया, फर्स्ट का, सेकंड का, थर्ड का, फोर्थ का, टोटल आपको ऐसे टेन आएंगे। तो इन टेन का आपने आंसर देना है, ऊपर से निकाला नीचे आंसर दे दिया, तो कोई टफ है नहीं। बीच में कोई टफ आपको आ जाएगा, जैसा कि किसी का मीनिंग, एंटोनियम वगैरह, सिनोनिम वगैरह, वो थोड़ा आपको यहाँ पर हो जाएगा, बाकी आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है, ऊपर से ही निकालना है। तो ऐसे ही आपका पहला सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा जो आपको ट्वेंटी मार्क्स बनेंगे। सेकंड आपका आता है writing skill, writing skill and grammar. Writing skill में सबसे पहला आपको आता है पोस्टर, जो आपको फोर मार्क्स का आता है। यहाँ पर आपको दो चीज़ें होती हैं, आपको पूछा जाता है या तो आप पोस्टर लिखो पोस्टर के बारे में, या फिर आपने क्या करना है, एडवर्टीजमेंट करनी है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि आपका इंस्टीट्यूट जो है गोल्डन केयर हॉस्पिटल, उसने डिसाइड किया है कि वो क्या करेगा, ऑर्गन डोनेशन कैंप एक ऑर्गेनाइज करेगा, जिसमें वो अवेयरनेस देंगे इस चीज़ के बारे में। तो आपने इसके बारे में एक पोस्टर लिखना है। तो ये चीज़ पहले हम इसके बारे में सीखते हैं, फिर साथ में ही आर में आपको आता है कि जैसा कि आप एक जनरल मैनेजर हो गोल्डन सॉफ्टवेयर सोल्यूशन का न्यू दिल्ली में, तो आपको एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर की ज़रूरत है आपकी अप-, अपनी ऑर्गेनाइजेशन में। तो आपने एक एडवर्टीजमेंट यहाँ पर लिखनी है ताकि आपको जो वैकेंट पोस्ट है उसके लिए बंदा चाहिए, तो वो आपने मतलब या न्यूज़पेपर डालो या जहाँ भी डालो। तो यहाँ पर मेन दो चीज़ें आती हैं, एक पोस्टर राइटिंग, एक यहाँ पर एडवर्टीजमेंट। दोनों सीख लो, जो आपको ईजी लगे फिर आप एग्जाम में वही कर देना।
तो पोस्टर में आपने क्या करना होता है, थोड़ा पोस्टर बनाना होता है। जैसा कि आपने बहुत सी जगह पोस्टर देखा होगा, कोचिंग सेंटर का पोस्टर देखा होगा, एडमिशन ओपन कितने अच्छे से बनाया होता है, या किसी जगह वहाँ पर टीचर के लिए उनको स्टाफ की नीड होती है, वहाँ पोस्टर बनाया होता है, बाहर किसी भी जगह रोड पे देखो मेन जगह। तो ऐसा ही हमने भी पोस्टर बनाना होता है, ड्राफ्ट है पोस्टर। तो हमने क्या किया, किसी यहाँ पर एक तो मतलब ये सिंबल वाला है, आप किसी का कोई भी बना सकते हो, थोड़ा बहुत इसको हाईलाइट किया, फिर कोई आर्गन भी बना सकते हो, किसी का लंग्स बना दिया, किसी का यहाँ पर हार्ट बना दिया, कुछ भी बना दिया। तो यहाँ पर आपने ये चीज़ें थोड़ा बहुत लिखा उसके बारे में, ऑर्गन डोनेशन कैंप। तो ऊपर आप अपने इंस्टीट्यूट का नाम लिख सकते हो यहाँ पर, जो वहाँ पर बताया गया हो, जैसा कि वहाँ पर बताया गया था वैसे आप उस इंस्टीट्यूट का नाम लिखना। ये नहीं जहाँ पर आप पढ़ रहे हो वो वाले इंस्टीट्यूट का नाम नहीं, जो यहाँ पर पूछा गया वो वाला इंस्टीट्यूट का नाम। तो यहाँ पर आपको सिर्फ ये पोस्टर बनाने के चार मार्क्स मिल जाएंगे। तो आर में आपको होता है एडवर्टीजमेंट, जैसा कि वहाँ पर उनको वैकेंसी थी, तो यहाँ पर आपको एक तो पहले स्टार्ट करनी होती है हेडिंग, हेडिंग जैसा कि आपको वैकेंट था, सिचुएशन वैकेंट, वहाँ पर मेंशन था सिचुएशन वैकेंट, ये इसने बताया हुआ है, वही चीज़ हम इसको टाइटल में लिखेंगे, हाईलाइट में लिखेंगे। तो जो हमें चाहिए वो हम पहले इंट्रोडक्शन लिखेंगे, जैसा कि हम क्या चाहते हैं, एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हमें चाहिए, तो ये चीज़ आ जाएगी। फिर हम जॉब डिटेल लिखेंगे कि वो किसके लिए चाहिए, कौन सी जॉब, उसकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, फिर उसके लिए इंटरव्यू कहाँ होना चाहिए। तो ऐसे हमने एक बॉक्स बनाना है, उस बॉक्स में ये चीज़ें लिखनी है। तो ये थोड़ा ओपन करके बताएगा क्या क्या हुआ, ये बाहर की चीज़ें, ये वाली आपको नीड नहीं वहाँ लिखने की, ये सिर्फ समझने की ज़रूरत है। फिर ऐसे ही आपने एक बॉक्स बनाना है, सिचुएशन वैकेंट, फिर ये चीज़ें लिखी, हो गया काम ख़त्म। फिर आपको क्वेश्चन आता है सिक्स मार्क्स का, वो आपको आता है लेटर राइटिंग। अब लेटर राइटिंग दो तरह की हो सकती है, यहाँ तो एक ही तरह की है, आपको दो तरह की आ सकती है। तो एक होती है फॉर्मल लेटर, एक होती है इनफॉर्मल लेटर। तो हम उस दोनों का यहाँ पर प्रोसीजर सीखेंगे। जैसा कि यहाँ पर ये चीज़ बोली गई, एक seventy two year old municipal council councillor of your area expired last Friday, मतलब उसकी डेथ होगी। As she died her body was donation to army medical college, तो उसकी बॉडी को कहाँ डोनेट किया जाएगा, आर्मी मेडिकल कॉलेज को, ताकि वो वहाँ पर एक्सपेरिमेंट कर सकें। It would be a second life for some person receiving some vital organ, उसके ऑर्गन्स वहाँ पर क्या कर सकते हैं, किसी को भी डोनेट कर सकते हैं उसकी बॉडी से। तो आपने लेटर लिखनी है इंडियन टाइम्स चेन्नई, जो भी यहाँ पर इंडियन टाइम्स है Chennai, highlighting importance of donation of eyes and other organs to person in need. तो आपने एक लेटर लिखनी है जिसमें आपने क्या चीज़ किसको लिखनी है, इंडियन यहाँ पर टाइम्स को जो चेन्नई में है। तो उसमें आपने importance of donation of eye बताना है, जो भी यहाँ पर किसी और को। तो उसमें आप हो कौन, आप खुद नवीता हो, तो अपना नाम यहाँ पर आपने नवीता लिखना है। तो ये आपका एड्रेस है, मेन रोड कच्चा दंगा, तो ये चीज़ें हैं। दूसरा यहाँ पर आर में क्या है, या ये करनी है या ये करनी है। तो आर में यहाँ पर क्या है, आपके इंस्टीट्यूट में कोई किसी जगह पे आग लग गई है, ऑडिटोरियम में कोई फंक्शन चल रहा था, तो लथा या ललित एक हेड गर्ल या हेड बॉय है, उसको कमांड दी गई कि आपने क्या करनी है, सिचुएशन को संभालना है, हैंडल करना है, डोर्स ओपन करने हैं, फायर एक्सटेंशन जो है उसको यहाँ पर यूज़ करना है, और ऑडिटोरियम को वेकेट करना है, बाकी स्टूडेंट को बाहर निकालना है, फर्स्ट एड प्रोवाइड करनी है, एम्बुलेंस को कॉल करनी है। तो इमेजिन करो आप प्रिंसिपल हो एम वी पब्लिक स्कूल के, तो जहाँ पर ये चीज़ हुई, तो आप तो आपने यहाँ पर एक लेटर लिखनी है डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन को, ताकि आप रिकमेंड करो जो आपका यहाँ पर ये स्टूडेंट है, अगर लड़का है लत्था, लड़की है तो लत्था ललित, उसको ब्रेवरी का अवार्ड मिले। तो यहाँ पर मैं आपको इसके बारे में दिखाता हूँ।
देखो अगर फॉर्मल लेटर हुई, फॉर्मल लेटर हुई जो भी ऑफिशियल लेटर हुई, आप बिजनेस के लिए यूज़ कर रहे हो या ऑफिशियली अपने इंस्टीट्यूट में लिख रहे हो, किसी ऑफिसर को लिख रहे हो, उसको फॉर्मल लेटर बोलते हैं। तो उसका ये सिस्टम होगा, उसका ये यहाँ पर फॉर्मेट होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंडर एड्रेस, मतलब जो सेंड कर रहा है अपना, समझो मैं सेंड कर रहा हूँ किसी को लेटर, तो ये सेंडर एड्रेस, मुझे अपना एड्रेस लिखना है यहाँ पर, मुझे डेट लिखनी है यहाँ पर। अब एड्रेस ऑफ द एड्रेसी, जिसको, जिसने रिसीव करना है उसका एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। जो बंदा रिसीव करेगा ना उसका एड्रेस हमने यहाँ पर लिखना है, उसका यहाँ पर जो भी वहाँ पर है, जैसा कि जो चीज़ भी उसकी है। फिर यहाँ पर सब्जेक्ट आ जाएगा, फिर मतलब जो हम जिसको कर रहे हैं सर मैम जो भी है। फिर यहाँ पर बॉडी आ जाएगी लेटर की, यहाँ पर इसकी बॉडी आ जाएगी पूरे लेटर की, उसमें थोड़ा इंट्रोडक्शन करना है, फिर मेन कंटेंट लिखना है, कंक्लूजन, जैसा कि जो चीज़ भी है। एग्जांपल के तौर पे आप वही एजुकेशन डिपार्टमेंट में या हायर एजुकेशन में किसी को ये लिख रहे हो कि हमारा जो ये स्टूडेंट है ये ब्रेवरी का मतलब इसको अवार्ड मिलना चाहिए, तो उसके बारे में थोड़ा लिखा, पहले लिखा हेडिंग इंट्रोडक्शन थोड़ा बहुत लिखा, फिर उसके बाद लिखा कि हमारा एक ये स्टूडेंट है जिसने बहुत अच्छा काम किया है, आग से बचाया बहुत स्टूडेंट्स को, उसको ब्रेवरी का यहाँ पर अवार्ड मिलना चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे लिख ली। तो फिर आपने थैंक यू किया, you are sincerely you are faithfully, अपना नाम लिखा, आप जो भी हो, तो आपका यहाँ पर इस तरीके से आपकी फॉर्मल लेटर बन जाएगी, ऑफिशियल लेटर बन जाएगी। तो इसमें दो चीज़ें आपने याद रखनी है, एक तो अपना एड्रेस यहाँ पर लिखना है, डेट लिखनी है, और जिसको भेजना है उसका यहाँ पर नेम एड्रेस वगैरह जो चीज़ भी होगा वो। फिर आपका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट ये मेन ज़रूरी होता है, जैसा कि आप यहाँ पर जिसके बारे में लिख रहे हो उसका थोड़ा मेन पॉइंट पता होना चाहिए वो क्या है, वो यहाँ पर लिखा, बाकी बॉडी। तो ऐसा आपने फॉर्मेट बनाना है, बाकी कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर आपको इनफॉर्मल लेटर आ गई, इनफॉर्मल लेटर आ गई, आपने अपनी मम्मी पापा भाई बहन दोस्त किसी को भी लेटर कोई भेजनी है किसी भी चीज़ के लिए, तो उसमें आपने क्या करना है, यहाँ पर आपका सेंटर मतलब आप जो भेज रहे हो आपका अपना एड्रेस। एग्जाम्पल के तौर पे आप किसी हॉस्टल में हो, आप यहाँ पर लिखोगे आपका रूम नंबर इतना, बॉयज़ हॉस्टल या गर्ल्स हॉस्टल जो भी यहाँ पर है, श्रीनगर दिल्ली मुंबई कलकत्ता, तो सेंटर एड्रेस हो गया। यहाँ पर आपने डेट लिखनी है, ये थोड़ी जगह स्पेस ऐसी रखनी है, ठीक है। फिर जिसको भेज रहे हो, मम्मी को भेज रहे हो, dear mother dear brother dear friend, जिसको भी भेज रहे हो ये लिखा। फिर जो चीज़ आपको बोलनी है वो यहाँ पर पूरी बॉडी फिल कर देनी है, यहाँ पर आपने पूरा फिल करना है। फिर आपने अगर मतलब अपने मम्मी को लिखा या पापा को लिखा यू आर लविंग सन और अपना नाम लिख दिया। तो ऐसे होता है इनफॉर्मल लेटर, मतलब जब अपने रिलेटिव्स भाई बहन किसी को भी भेज रहे हो। फिर आपका आता है ईमेल टू योर फ्रेंड. आपको एक ईमेल लिखनी होती है जो फोर मार्क्स की होती है। अब फोर मार्क्स के लिए आपने क्या करना है वो भी देख लो। ईमेल का फॉर्मेट इस तरीके से होता है, आपने पहले पूरा बॉक्स बनाना है जिसमें आप यहाँ पर पहले डेट बॉक्स बना के अच्छे तरीके से इसमें डेट लिखना, इसमें टू जिसको भेज रहे हो तो ये ब्लैंक ये दोनों जगह ऐसे ही छोड़ देना, यहाँ पर सब्जेक्ट लिखना जिसके लिए जो, जो रीज़न है उसके लिए भेज रहे हो। एग्जाम्पल के तौर पे आप फ्रेंड को आ, मतलब इनवाइट कर रहे हो, आप यहाँ पर डेट लिखोगे, एग्जाम्पल के तौर पे आज फर्स्ट अप्रैल है, first four two thousand twenty three to A B C D at the rate of Gmail dot com, ये दो ब्लैंक छोड़ो, सब्जेक्ट तो इनवाइट फॉर बर्थडे पार्टी, ये हुआ, तो यह सब्जेक्ट भी हो गया। फिर आपने यहाँ पर मेन बॉडी लिखनी है, इस तरीके से जो बॉडी है वो लिख ली, मतलब उसको जो बोल रहे हो डियर फ्रेंड, तो यहाँ पर रीज़न वीज़न लिखो, क्या बात है, क्या मसला है, वो चीज़ लिखी, लिख के बस ये पूरा बक्स इसी तरीके से बना के आपने छोड़ दिया, तो आपका ईमेल फॉर्मेट भी हो जाएगा, यहाँ से भी आपको 4 मार्क्स मिल जाएंगे। तो फिर आपका यहाँ पर 8 मार्क्स का क्वेश्चन आता है, जैसा कि यहाँ पर बोला गया आपने एक आर्टिकल लिखना न्यूज़पेपर के लिए जिसमें आपने सेल्स ऑफ आईफोन जो है उसके बारे में थोड़ा बहुत, या फिर एक यहाँ पर ये चीज़ भी देख सकते हो किसी जगह यहाँ पर किसी शॉप पर एक फायर सर्किट हो चुका है, जो भी चीज़ हुई है तो उसके बारे में आपने रिपोर्ट लिखनी है। तो यहाँ पर रिपोर्ट ये चीज़ छोड़ो, एक्चुअल में ये चीज़ जो है वो समझो वो क्या है, जैसा हम पहले बोलते थे एसे, या फिर आप बोल सकते हो कोई आर्टिकल, तो ये वो चीज़ है, आर्टिकल लिखना है या ऐसे लिखना है। तो इसके बारे में आप अपनी लैंग्वेज में कुछ भी लिख सकते हो, जैसा कि उसका नाम दिया ऊपर तो वो आपने नीचे लिख लिया। जैसा यहाँ पर आपको है सेल्स ऑफ आईफोन लिखा, अब आईफोन का सेल के बारे में जो भी फेस्टिवल उसके बारे में आपने पूरा डिटेल में लिखा, तो साथ में डेट लिखी, हो गया काम खत्म। तो ऐसे आपने ये सिंपल तरीके से अपनी लैंग्वेज बनानी है। अब मैं आपको ये गिने चुने दो तीन चीज़ें बोल नहीं सकता इसको देख के यार को, क्योंकि वो कुछ भी पूछ सकते हैं, इसलिए आपने जो भी लिखना है अपनी लैंग्वेज में लिखना है। कम से कम एक डेढ़ पेज लिखना, आपको यहाँ पर भी मार्क्स मिल जाएंगे। फिर आपका आता है ग्रामर। अब ग्रामर में क्या होता है, आपको इस तरीके से दिया जाता है 1 टू 8, टोटल 8 मार्क्स का होता है। तो यहाँ पर आपको जो भी जैसे ये नीचे दिया हुआ है तो अंडरलाइन, तो इनके आपने करेक्ट करना होता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको पूरा समझाता हूँ यहाँ पर। तो इस पूरे को पढ़ोगे अगर आप, माई ग्रैंड मदर, ये जो है ब्लैंक है, तो ये, ये आपका क्या यहाँ पर क्या लिखा हुआ आर, तो आपने ये लिखना है आर की जगह इसका आंसर आएगा, इधर लिखना है आंसर, तो आर का आंसर यहाँ पर आएगा एंड, क्योंकि यहाँ पर आएगा my grandmother and I were good friends. My parents, यहाँ पर क्या लियो, तो आपने यहाँ पर लिखना है L E A V E leave, leave की जगह आपने यहाँ पर लिखना लेफ्ट, क्योंकि उन्होंने लेफ्ट की यहाँ पर पास्ट की फॉर्म आएगी, लीव मी मतलब left me with her when they, ऐसे ऐसे पूरा पढ़ोगे। फिर she used to wake up, ये पूरा करेक्ट है, यहाँ पर इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं आएगी, तो यहाँ पर आप लिखोगे कोई मिस्टेक इसमें नहीं है। थर्ड वन में आप जैसे यहाँ पर लिखा 1, यहाँ पर लिखा 2, थर्ड में लिखोगे ऐसे ही, मतलब कुछ भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है, सब ठीक है। फिर आप फोर्थ लिखोगे, फोर्थ में जैसा कि यहाँ पर बात है, यहाँ पर पास्ट आएगा, बात की जगह bathed, B A T H E D bathed. जैसा कि listen because I loved her voice therefore, जैसा कि यहाँ पर देयरफॉर है, फिफ्थ में आप लिखोगे यहाँ पर पहले क्या था देयरफॉर, देयरफॉर की जगह क्या लिखा बट है यहाँ पर, जैसे I loved her voice therefore है, देयरफॉर की जगह बट आएगा। तो फिर आपका नेक्स्ट वॉश्ड एंड प्लास्टर्ड बाई, जैसा कि यहाँ पर है बाई, बाई नहीं आएगा विद आएगा, विद येलो चाक, ऐसे आप लिखोगे सेवन्थ बाई, बाई की जगह विद पूरा। फिर पढ़ोगे she had carried है, तो यहाँ पर हैड नहीं आएगा, कैरिड आएगा ओनली। तो आप लिखोगे यहाँ पर एट, एट की जगह यहाँ पर लिखोगे हैड कैरिड, इसका जो आंसर है वो है कैरिड। तो इस तरीके से आपने इसका ग्रामर बनाना है, तो ये पूरे आपको 8 मार्क्स मिल जाएंगे। ये भी कोई टफ है नहीं, ऑलमोस्ट जो भी हम किसी भी ग्रामर को पढ़ते हैं उसमें पास्ट का ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो ये चीज़ें आपकी होगी, यहाँ तक आपको बनेंगे 50 मार्क्स। तो 50 में से 50 यहाँ पर हो गए कंप्लीट। अब आपको लिटरेचर आता है, लिटरेचर में आपके ये वाले 2 मार्क्स होते हैं वो भी पोइट्री से होते हैं, एंड जो आपके ये वाला 10 मार्क्स होते हैं ये भी पोइट्री से होते हैं। अब मैं आपको रिकमेंड करूंगा ऑलरेडी आपको 50 मार्क्स ऊपर हो गए, अब 12 मार्क्स यहाँ से आप सिर्फ पोइट्री पढ़ो तो आपको यहाँ पर 62 मार्क्स बन जाएंगे। ज़्यादा ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, बाकी क्वेश्चंस क्या इतना रटा लगाओगे क्या करोगे, सिर्फ आपके लिए सीखना जरूरी था। अगर हाँ आपको लगता है कि हमें पूरे मार्क्स लाने हैं तो आपने ऑलरेडी पढ़ा ही होगा, क्योंकि जिसको पूरे मार्क्स लाने वो क्या एक दिन का वेट करेगा। जिनको थोड़ा वीक है, जो अपना यहाँ पर क्रैक करना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो इनफ है और बेस्ट है। तो इस वीडियो को बाकी फ्रेंड्स तक भी शेयर कर देना ताकि सबकी हेल्प हो सके।